स्वागत है आपका करंट अफेयर विद Akarsh में। आज हम जानेंगे 16 फरवरी 2024 के करंट अफेयर के बारे में। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन, खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने किस देश को शतरंज ओलंपियाड की मशाल सौंपी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हंगरी। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने हंगरी को शतरंज ओलंपियाड की मशाल सौंपी। Question number two, rail coach factory कब तक वंदे मेट्रो का प्रोटोटाइप लॉन्च करेगी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अप्रैल। अप्रैल तक rail coach factory Vande metro की प्रोटोटाइप लॉन्च करेगी। इसका लक्ष्य 2024-25 के अंत में 16 कोच की वंदे मेट्रो तैयार करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री, देहरादून में पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण किसने किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण किया। क्वेश्चन नंबर फोर, किस राज्य के गुप्तेश्वर वन को नया जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया? सही आंसर है option number B, Orissa. Orissa राज्य के गुप्तेश्वर वन को नया जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया, जो चौथा जैव विविधता विरासत स्थल है। क्वेश्चन नंबर फाइव, आध्यात्मिक यात्रा के लिए luxury train palace on wheel का शुभारंभ कब से होगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मई 2024। मई 2024 से आध्यात्मिक यात्रा के लिए luxury train palace on wheel का शुभारंभ होगा। ये ट्रेन अयोध्या, वाराणसी, प्रयागराज, मथुरा और वृंदावन को कवर करने वाली द्विमासिक धार्मिक यात्रा होगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, दत्ताजी राव गायकवाड़ का पंचानबे वर्ष की आयु में निधन हो गया, ये कौन थे? सही आंसर है option number D, cricketer. Dattaji Rao Gaikwad का पंचानबे वर्ष की आयु में निधन हो गया, ये सबसे उम्रदराज क्रिकेटर थे। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस देश के तमांग समुदाय ने सोनम लोसार के अवसर पर नया साल मनाया? सही आंसर है option number A, Nepal. Nepal राज्य के तमांग समुदाय ने सोनम लोसार के अवसर पर नया साल मनाया। इनके कैलेंडर के अनुसार अट्ठाईस सौ साठवां वर्ष शुरू हो गया है। क्वेश्चन नंबर एट, किस देश ने अपतटीय तेल रिसाव के बाद राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, त्रिनिदाद और टोबैगो। त्रिनिदाद एंड टोबैगो ने अपतटीय तेल रिसाव के बाद राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की। क्वेश्चन नंबर नाइन, कितने छात्रों ने एक राष्ट्र एक छात्र की आईडी तैयार करवा ली है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 25 करोड़। 25 करोड़ छात्रों ने एक राष्ट्र एक छात्र की आईडी तैयार करवा ली है।
क्वेश्चन नंबर टेन, किस देश ने अंटार्कटिक वैज्ञानिक जांच के लिए क्विनलिंक स्टेशन खोला? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चीन। चीन ने अंटार्कटिक वैज्ञानिक जांच के लिए क्विनलिंक स्टेशन खोला और ये स्टेशन की तस्वीर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का अनावरण किसने किया? सही आंसर है option number C, PM Modi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का अनावरण किया है। इसका बजट पचहत्तर हजार करोड़ है और इसका लक्ष्य 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली प्रदान करना है और पीएम घर मुफ्त बिजली योजना के आवेदन शुरू हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस देश ने दुनिया की पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू की? सही आंसर है option number C, UAE. United Arab Emirate ने दुनिया की पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू की और ये एयर टैक्सी की तस्वीर है। Question number thirteen, Gandhinagar Lok Sabha premier league का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अमित शाह। गृह मंत्री अमित शाह ने लोकसभा प्रीमियर लीग का उद्घाटन किया है। Question number fourteen, Chennai open का खिताब किसने जीता? सही आंसर है option number C, Sumit Nagal. Sumit Nagal ने चेन्नई ओपन का खिताब जीता है। ये खिताब जीतते ही ये टी एटीपी रैंकिंग में 121वें स्थान से अट्ठानबे स्थान पर पहुंच चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तेरह फरवरी। हर साल तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। यह सरोजिनी नायडू की जन्म जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। इस बार सरोजिनी नायडू की 145वीं जयंती थी। चलिए आ जाते हैं आज के यानी 16 फरवरी के इतिहास की ओर। सोलह सौ उनसठ में दुनिया का पहला चेक ब्रिटिश बैंक से निकाला गया। सत्रह सौ उनसठ में मद्रास पर फ्रांस का कब्जा समाप्त हुआ। अठारह सौ छियानवे में हिंदी साहित्य के सशक्त हस्ताक्षर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म हुआ। उन्नीस सौ अठारह में लिथुआनिया ने रूस और जर्मनी से स्वतंत्रता की घोषणा की। उन्नीस सौ तेईस में प्राचीन मिस्र के राजा तूतनखामेन का मकबरा खोला गया। उन्नीस सौ सैंतीस में अमेरिका के वैज्ञानिक वालेस कैरोदर्स का नायलॉन का पेटेंट किया और इसका इस्तेमाल शुरू में टूथब्रश बनाने के लिए किया गया था। उन्नीस सौ अड़तीस में प्रख्यात बंगला साहित्यकार शरद चंद्र चट्टोपाध्याय का निधन हुआ। उन्नीस सौ चौवालीस में हिंदी सिनेमा के पितामह कहे जाने वाले दादा साहब फाल्के का निधन हुआ। उन्नीस सौ छप्पन में भारत के महान वैज्ञानिक मेघनाथ साहा का निधन हुआ।
उन्नीस सौ उनसठ में तानाशाह जनरल फुलगेसियो बतिस्ता की सेनाओं को हराने के बाद फिदेल कास्त्रो ने क्यूबा का शासन अपने हाथ में लिया। उन्नीस सौ उनसठ में टेनिस के महान खिलाड़ियों में शुमार जॉन मैकनारो का जन्म हुआ। उन्नीस सौ इकहत्तर में पश्चिमी पाकिस्तान और चीन के बीच राजमार्गों को औपचारिक तौर पर खोला गया। उन्नीस सौ सत्तासी में पनडुब्बी से पनडुब्बी मार करने वाली पहली मिसाइल को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। उन 2009 में कार्यवाहक वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी ने वर्ष 2009-10 का अंतरिम बजट पेश किया। 2013 में पाकिस्तान के हजारा कस्बे में स्थित एक बाजार में हुए बम विस्फोट में चौरासी लोग मारे गए और 190 लोग घायल हुए। Thank you very much. अगर आप लोग को ये वीडियो सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।